हेलो मित्रो आईपेल दस्वे मैच में गुजराट टाइटन्स ने दिल्ली कैपिटल को 14 रन से हरा दिया पूड़े के महाराष्ट कुकेट इस्टेडियम में खेले गए मैच में पहले बले वाजी करते हुए गुजराट ने बीस ओबर में 6 विकेट पर 171 रन का स्कोर बनाया सुबन गिल ने 46 के नोबर 14 रन की पारी खेली जवाब में दिल्ली की टीम 20 ओबर में 9 विकेट पर 157 रन ही बना पाई टॉस हारकर पहले बले वाजी करते हुए गुजराट की सुरुवात खराब रहे गुजराट के ओपनर तिसरी गेंड पर मैठ्यू वेट एक रन बना कर आउट होगे इसके बाद आए विजे संकर भी कुछ खास नहीं कर पाई 20 गेंडों में 13 रन की पारी खेल कर आउट होगे इसके बाद आए कप्तान हार्दिक पांडिया ने सुबमन गिल के साथ मिलकर पारी को संबाला दोनों ने तीसरे विकेट के लिए 47 गेंडों में 75 रन की साज़ी रही की इसके बाद कप्तान भी आउट होगे हर्दिक पांडिया 27 गेंडों में 31 रन की महतोपों पारी खेली सुबमन गिल ने बहतरीन पारी खेली उन्होंने 46 गेंडों में 6 चोके और 4 चोकों की मदद से 84 रन की पारी खेली गुजरात की तरब से डेविड मिलर 15 गेंडों में 20 रन बनाई इसी तरह गुजरात ने 20 ओबर में 6 विकेट कवा कर 111 रन बनाए दिल्ली की ओर से मुस्तफिजिर रह्मान 3 विकेट जटके वही खलील एहमपाद को 2 विकेट मिला कुल्दीब को 1 विकेट मिला एक सु बहुतर रन का लक्षा का पीछा करते दिल्ली की टीम की सुरुवात अच्छी नेरी दूसरे ओबर में टीम सीफ़ाट आउट होगे पाचे ओबर में दिल्ली के टीम के 2 विकेट जटके उसी ओबर में पृत्वी सो और मंदीब सिंग आउट होगे इसके बाद लली 13 और कप्तान 25 ने दिल्ली की पारी को संबाली दोनोंने चोथे विकेट के लिए 41 गंदों में 61 रन की साजिजारी की लली 13 ने 22 गंदों में 25 न बनाए उसके बाद लली 13 गंदों रन आउट होगे दिल्ली की पारी में 15 ओवर में कप्तान डिसब पंत और अक्षा पटेल आउट हो गए वही कप्तान 29 गंदों में 43 बनाए इसके बाद 28 ओवर में रोमेन पावेल और खलील एहमद भी आउट हो गए जवाब में दिल्ली की टीम 20 ओवर में 9 विकेट पर 177 नहीं बना पाई गुज़ात की तरफ से लोकी फर्गुशन को 4 विकेट और मौमद समी को 2 विकेट और हर्दिक पांडिया को 1 और आसित खान को 1 विकेट मिला धन्यवाद